नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि acotiamide tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, acotiamide tablet को कैसे लेना चाहिए और acotiamide tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि acotiamide tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। acotiamide एक सॉल्ट नेम है। acotiamide tablet को एकोगट, एक्टाप्रो और एकोट्रस्ट आदि ब्रांड नेम से भी जाना जाता है। acotiamide सौ एम जी व तीन सौ एम जी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। acotiamide tablet का उपयोग बदहजमी होने पर और पाचन तंत्र कमजोर होने पर किया जाता है। जिन व्यक्तियों को खाना खाने के बाद पेट में भारीपन, पेट में गैस बनना, पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में बेचैनी और थोड़ा सा भोजन करने के बाद ही पेट भरा भरा हुआ महसूस होता है, ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर acotiamide tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। acotiamide tablet इन सभी लक्षणों से राहत दिलाती है और बदहजमी की समस्या को दूर करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में acotiamide tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में acotiamide tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, दस्त होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और त्वचा पर रैशेस होना आदि साइड इफेक्ट्स acotiamide tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि acotiamide tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। acotiamide tablet को खाना खाने से पहले लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर अठारह साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर acotiamide सौ एम जी टैबलेट को दिन में तीन बार लेने की सलाह देते हैं या acotiamide तीन सौ एम जी टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। acotiamide tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको acotiamide tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि acotiamide tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। बेहतर परिणाम पाने के लिए आपको acotiamide tablet के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और कच्चे फलों व सब्जियों का सेवन ज्यादा करना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है, कि acotiamide tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को acotiamide tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को acotiamide tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका acotiamide tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।